Hello friends, welcome back to my channel Saanvi and mom. कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज की रेसिपी है कुछ यूनिक है। जब हमें कोई सब्जी पसंद ना आए, घर में कोई सब्जी ना हो, कुछ डिफरेंट सब्जी बनाते हैं आलू और प्याज से ही, जो कि हमेशा घर में अवेलेबल रहती है। इस तरीके से आप बहुत ही अच्छी एक रेसिपी तैयार कर सकते हो और इंस्टेंट बन सकती है। देख सकते हैं मैंने दो आलू ले लिया है और दो प्याज ले लिया है। आलू को छील के मैंने धुल के ले लिया है, प्याज को भी छील के धुल के ले लिया है। अब यही चार चीज़ से हम लोग क्या बनाएंगे, अच्छी सी एक सब्जी और बहुत ही टेस्टी सब्जी होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने मसाला ले लिया है, अदरक और लहसुन को कूट के ले लिया है। यहाँ पे है गरम मसाला two tablespoon, one tablespoon हल्दी है, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर और वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। ये हमारे मसाले, इतने मसाले का यूज़ करेंगे। अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, प्याज को कटिंग कर लिया है। आपको प्याज को ऐसे लंबा लंबा कटिंग करना है, बारीक बारीक नहीं, लंबा लंबा कटिंग करके उसके हर एक पार्ट को ऐसे अलग कर देना है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और जो हमने आलू की स्लाइस की है उसको थोड़े बड़े बड़े स्लाइस में कटिंग करना है, छोटे छोटे कटिंग नहीं करना है। एक बाउल ले लीजिए आप, उसमें हम करेंगे ट्रांसफ़र प्याज। देख सकते हैं प्याज के सारे पार्ट को अलग कर दिया है, आप भी ऐसे अलग कर दीजिए। अगर अलग नहीं हुआ है तो उसको अपने हाथ से मसल के अच्छी तरीके से ऐसे अलग कर दीजिए। इस तरीके से आपको प्याज के हर एक पार्ट को अलग कर देना है कटिंग करने के बाद। आप देख सकते हैं पूरे पार्ट अच्छे से अलग हो चुके हैं। इसको एक साइड में करके यहाँ पे हम डाल देंगे आलू। आलू की साइज़ देख सकते हैं, बड़ी बड़ी कटिंग मैंने करके डाला, आप भी ऐसी डालिए, इसे खाने में बहुत ही टेस्टी आएगा। अब इसमें हम डालेंगे दही, दो से तीन स्पून, बड़े बड़े स्पून टू टेबल स्पून डाल सकते हो। मसाले सारे इसमें डाल देंगे। और इसमें एक मेन चीज़ डालेंगे हम बेसन। बेसन से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो जितनी आपकी सब्जी की क्वांटिटी रहेगी उसके हिसाब से आप बेसन डाल दीजिए। टू से थ्री टेबल स्पून बेसन डालना है आपको बस। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके आपको दस मिनट की रेस्ट पे रख देना है। देख सकते हैं मैंने मिक्स कर लिया है। ऐसे मिक्स करके आपको दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख दीजिए। आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। मैंने इसको तड़के के लिए लिया है पचफोरन, जो पांच तरीके के इसमें इंग्रेडिएंट्स रहते हैं, और तेज़ पत्ता ले लेंगे दो। और ये सब्जी हम कुकर में बनाएंगे जिससे इंस्टेंट बनती है और टेस्टी बनती है। मैंने कुकर ले लिया है, हीट करने के लिए रख दिया था गैस पे। इसमें टू टेबल स्पून मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल हीट होने के बाद हम डाल देंगे इसमें पचफोरन और तेज़ पत्ता। इसको हाई फ्लेम पे आपको अच्छी तरीके से पका लेना है।
और जैसे चटकने लगेगा हम डालेंगे इसमें दो हरी मिर्च कटिंग करके, लंबा लंबा कटिंग करना है। आप अपने तीखे के अनुसार और भी मिर्ची डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर, दो बड़े साइज़ की कटिंग करके टमाटर डाल दीजिए आप। और मीडियम फ्लेम पे आपको इसको अच्छी तरीके से टमाटर गलने तक पकाना है ताकि टमाटर अच्छी तरीके से गल जाए। देख सकते हो हमारा टमाटर गल चुका है। चेक करने पे लग रहा है हमारा टमाटर गल चुका है। आपको उसको ऐसे कलछी की सहायता से उसको दबा दबा के फोड़ लेना है, क्रश कर लेना है ताकि हमारा टमाटर अच्छी तरीके से गल जाए। आपको अच्छी तरीके से इसे घुमा घुमा के अच्छी तरीके से इसको क्रश कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने ग्रेवी बना के रखा था उसका आलू और प्याज को, उसको इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। रेस्ट के लिए दस मिनट के लिए रखा था, उसको इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। और अच्छी तरीके से मसाले के साथ मिक्स कर दीजिए आप। और गैस का फ्लेम लो रखिए। जब हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे तब गैस का फ्लेम हाई कर दीजिए। आपको ऐसी अच्छी तरीके से पूरे सब्जी को इसमें मिक्स कर देना है। देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना अच्छा आ रहा है, टेस्टी भी बहुत बनती सब्जी, आप ट्राई कीजिए। जब हमारा मसाला अच्छी तरीके से सब्जी के साथ मिक्स हो जाएगा तब हम क्या करेंगे, इसमें उसी बाउल में हम पानी डाल के एक गिलास इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, क्योंकि इस बाउल में हमारे मसाले कुछ लगे हुए थे। तो उसी बाउल में पानी डाल के मिक्स करके आप इसमें एक गिलास पानी डाल दीजिए। और अगर आपको लगता है कि हमारी ग्रेवी अभी भी ठीक है तो इसके लिए आप एक्स्ट्रा पानी डाल सकते हैं। आपकी सब्जी के अनुसार आप पानी डाल दीजिए और इसको अच्छी तरीके से चला दीजिए। जब सब्जी थोड़ी चलने लगेगी तब हम क्या करेंगे, इसका कुकर का ढक्कन लगा के दो सीटी तक आने तक पका लेंगे ताकि जो आलू है वो अच्छी तरीके से पक जाए। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे। अच्छी तरीके से चला के गैस का फ्लेम हाई कर दीजिए। और अगर आपको लगता है ग्रेवी में पानी कम है तो थोड़ा सा पानी देखिए मैंने और डाल दिया है। इसमें पानी डाल के अच्छी तरीके से पका लीजिए और कुकर का ढक्कन लगा दीजिए दो से तीन सीटी के लिए, ताकि हमारा आलू अच्छी तरीके से पक जाए।
Cooker का ढक्कन लगाने के बाद आप देख सकते हैं मैंने निकाल दिया है। ये हमारी सब्जी है। इसके बाद आपको क्या करना है, दो मिनट के लिए और पका लेना है। ये सब्जी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत अच्छी टेस्टी सब्जी रहती है गाइस। आप चावल के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं और सबको घर में बहुत ही पसंद आएगी। रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, लाइक शेयर कर दीजिए। Thank you guys.